भारत में मिला पहला मंकीपॉक्स का मामला। देश में केरल से मंकीपॉक्स का पहला मामला सामने आ चुका है। केरल की स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने बताया कि विदेश से लौटे एक 35 वर्षीय व्यक्ति में मंकीपॉक्स के लक्षण देखने को मिले हैं, जिसके बाद उसे अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। आपको बता दें कि मरीज तीन दिन पहले ही संयुक्त अरब अमीरात यानी UAE से केरल के कोल्लम पहुंचा है। मंकीपॉक्स देखने में बिल्कुल चेचक का बड़ा रूप लगता है। इसमें लगभग लक्षण भी वही देखने को मिलते हैं। WHO की माने तो मंकीपॉक्स के लक्षण 6 से 13 दिन में दिखने लगते हैं। इसमें बुखार, तेज सिरदर्द, पीठ और मांसपेशियों में दर्द के साथ साथ गंभीर कमजोरी शामिल है। इंफेक्टेड इंसान के शरीर पर इस बीमारी से बड़े-बड़े दाने निकल आते हैं। गंभीर स्थिति में ये दाने आंखों की कॉर्निया को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसका सही इलाज तो अभी नहीं है, लेकिन चूंकि यह चेचक का ही बड़ा वर्जन लगता है, इसलिए फिलहाल के लिए ही सही, मगर चेचक की वैक्सीन को मंकीपॉक्स के खिलाफ असरदार जरूर माना जा रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय यानी ministry of health and family welfare ने कोल्लम जिले में मंकीपॉक्स का मरीज मिलने के बाद एक मल्टी डिसिप्लिनरी टीम को केरल भेजा है। ये टीम राज्य के स्वास्थ्य अधिकारियों के साथ सहयोग करने के लिए केरल भेजी गई है, जो वहां जाकर लोगों के बीच बीमारी से प्रिकॉशन और अवेयरनेस बढ़ाने में मदद करेंगे। दुनिया में मंकीपॉक्स के बढ़ते खतरे को देखते हुए भारत सरकार ने सतर्कता बढ़ा दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने साफ निर्देश दिए हैं कि राज्यों को पॉइंट ऑफ एंट्री यानी जिन भी जगहों से लोग आ रहे हैं वहां चौकसी बढ़ाने के निर्देश दिए गए हैं। इन जगहों पर बीमारी की निगरानी करने वाली टीम से लेकर डॉक्टरों तक की तैनाती के लिए कहा गया है। साथ ही जिन लोगों में लक्षण पाए जाएं उनकी जांच के साथ उनके संपर्क में रहने वाले लोगों की भी जांच के निर्देश दिए गए हैं। सरकार ने कहा है कि राज्यों में आने वाले ठिकानों पर टेस्टिंग और निगरानी भी बढ़ाने की जरूरत है। मरीजों को आइसोलेट करने के साथ साथ उनके इलाज की व्यवस्था भी तुरंत की जानी चाहिए। उनकी समय समय पर निगरानी कर ठीक होने तक इलाज जारी रखा जाना चाहिए ताकि किसी को भी मृत्यु से बचाया जा सके। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें।